ओम शांति। आज आपका वरदान का साठवां दिन और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि हम मुक्ति, जीवन मुक्ति की जो मेहनत करते हैं, उसमें हम चाहते हैं कि हम मुक्त हो जाएँ। किससे? उन लोगों से जो कि हमें जीवन काल भर दुख देते आए हैं। देखा जाए तो कोई हमें दुख दे नहीं सकता, क्योंकि अगर हम दुख लेते नहीं हैं तो कोई दुख दे नहीं सकता। लेकिन फिर भी हमें अगर किसी को माफ़ करना है, माफ़ करना मतलब अपने आप को ही हल्का करना और अपने आप को ही छुड़वाना है, तो हमें और आत्माओं को अपनी स्मृति में रखना, उनकी याद को अपने अंदर बरकरार रखना, वो भी एक बहुत बड़ी गलती है। क्योंकि उससे भी हमें मुक्ति पाना, शरीर से आत्मा हम अलग होना और परमधाम जाना, उसमें एक बहुत बड़ी अड़चन बन जाता है। तो परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि मैं प्रभु की हो गई। कैसे हो गई, आइए देखें और विस्तार में आज के वरदान में। तो परमात्मा कहते हैं, एक बाप की स्मृति से सच्चे सुहाग का अनुभव करने वाले। अब सुहाग की बात आती है, भाग्यवान आत्मा भवा। सुहाग तो देखा जाए तो एक पत्नी अपने पति के लिए रखती है कि जब से अपने पति की तस्वीर देखती है तब से वो खो जाती है अपने पति की याद में। आजकल की बात तो अलग है, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि ऐसा ही होना चाहिए। तो परमात्मा कहते हैं कि वो समय जब एक स्त्री एक पुरुष को, अपने होने वाले हस्बैंड को, पति को देखती है, तो बस उसकी ही सोच में खो जाती है। तो परमात्मा कहते हैं उसी तरीके से ये कलयुग के अंत में अगर हम आत्माएँ परमपिता परमात्मा को सिर्फ पिता, शिक्षक, सदगुरु नहीं, बंधु नहीं, सखा ही नहीं, पर अपने साजन मान लें। साजन मतलब क्यों साजन? साजन मानने से मतलब यह है कि वो आपके शरीर के साजन तो नहीं हुए, लेकिन आप आत्मा का, आप रूह का उनके साथ में एक मिलन जुड़ गया है। क्यों? ताकि आपको अंत में अपने शरीर वाला साजन या सजनी, अपने घर बाहर के लोग कोई भी शरीर छोड़ते समय मोह के वश में होने के कारण याद ना आए, नहीं तो अंतमति सो गति, मतलब कि अंत में जहाँ आपकी मति गई, आपकी जहाँ पे मन गया, बुद्धि गई, जहाँ लगाव गया, आपको फिर से इसी कलयुग में फिर जन्म लेना पड़ेगा। तो परमात्मा कहते हैं इसका आप पुरुषार्थ करो। इसका मतलब ये नहीं कि आप संन्यास लेके दूर भाग करके आप सीधा जा करके पहाड़ों पर रहना शुरू कर दो। वो संन्यास नहीं, रहते हुए सबके साथ में अपना जोड़ और तोड़ निभाते हुए, सबके साथ में हिसाब किताब चुकतू करते हुए, घर वालों के साथ में, गृह गस्ती, गृहस्थी में रहते हुए, अपने फैमिली में रहते हुए, गृहस्थी में रहते हुए आप अपना तोड़ निभाएं। तो परमात्मा कहते हैं ये तोड़ निभाने में अगर आप किसी के लगाव में आते हैं और मुझे भूल जाते हैं, आप अपने साजन, दुनियावी साजन, दुनियावी सजनी के पीछे ही लगे रहते हैं, उनकी याद में रहते हैं, फिक्र में रहते हैं, चिंताओं में रहते हैं, तो फिर आप मुझसे अलग हो जाते हैं। सारी चिंताएं मुझको दे दो, क्योंकि चिंता में हम अहंकार में आते हैं, क्रोध में आते हैं, हम जो बना हुआ कार्य है और बिगाड़ते हैं। तो परमात्मा के ऊपर डाल दें तो क्रोध नहीं आएगा, अहंकार नहीं आएगा, ईर्ष्या घृणा नहीं आएगी, तो ऑटोमेटिकली घर में शांति और हम तोड़ निभा पाएंगे। तो परमात्मा कहते हैं जो किसी भी आत्मा के बोल सुनते हुए नहीं सुनते, व्यर्थ बोलों को तो परमात्मा ने बोला बिल्कुल नहीं सुनना है। जब तक कोई काम की बात ना हो तब तक सुनना ही नहीं है। और काम की बात मतलब जो कोई व्यर्थ की बात करता है, इधर की बात उधर, उधर की बात इधर, नीच बातें, ऊंच बातें, किसी की महिमा करना, किसी को नीचे गिराना, किसी की चुगली करना, झरमुई झगमुई मतलब बेकार की बातें करना, धन संपत्ति की बातें करना, लोभ की बातें करना, ये सारी चीज़ों से तो बिल्कुल ही किनारा कर लो, क्योंकि ये घर कर गई तो लास्ट में दुनियावी बातें याद आएंगी। किसी अन्य आत्मा की स्मृति संकल्प, संकल्प मतलब संकल्प में वह स्वप्न में भी नहीं लाते, अर्थात किसी भी देहधारी के झुकाव में नहीं आते, किसी को अपने से ऊपर नहीं मानना। परमात्मा पिता, निराकार पिता सबसे ऊंचे हैं, उनके सामने और कोई मनुष्य आत्मा जो कि सब उनके बच्चे हैं, उनके सामने उनकी स्मृति को रखना, याद रखना, चाहे दुख की स्मृति रखना उनके साथ में, चाहे सुख की स्मृति या खुशियों की स्मृति में आप झूलते रहें, वो बातें अगर याद करेंगे तो मुक्ति पाना मुश्किल है। परमात्मा कहते हैं एक बाप दूसरा ना कोई, है ना, मतलब जो भी मैं लूँ, सुख शांति प्रेम आनंद खुशी शक्तियाँ, जो सब कुछ मैं अगर मांगूं भी तो किसी मनुष्य से ना मांगूं कभी भी, मांगने से मरना भला। और परमात्मा तो अपना बनी गया है तो उनसे मांगने की ज़रूरत है नहीं, मतलब उनकी याद में रहने से ऑटोमेटिकली सारी शक्तियाँ, सारे गुण हमारे अंदर आ जाते हैं। तो फिर किसी किसी इंसान की, किसी मनुष्य की महिमा करने से, किसी का फ़ैन बनने से, किसी के पीछे लगने से, किसी की खूबसूरती के पीछे फंसने से, ये सारी चीज़ें हमें और मुक्ति से भंग कर देती हैं, दूर कर देती हैं। तो परमात्मा कहते हैं दूसरा ना कोई इस स्मृति में रहते हैं उन्हें अविनाशी सुहाग का तिलक लग जाता है। सुहाग किसका? कि मैं परमात्मा की हो गई। जैसे कहते हैं ना, मीराबाई का एग्जाम्पल लेते हैं कि वो भक्तियों में से और भक्तनों में से सबसे ऊंची भक्त गाई जाती हैं। और जो उन्होंने अपनी तपस्या पूरा जीवन काल श्री कृष्ण की याद में डाला। तो उसी तरीके से वो तो देहदारी हुए, लेकिन परमात्मा कहते हैं मुझ निराकार की याद में रहो, देहधारी की नहीं, मुझ निराकार की मीरा बन जाओ तो आपके लिए विष भी आपके लिए क्या हो जाएगा, अमृत हो जाएगा। मतलब किसी के बुरे वचन भी आपके लिए अमृत हो जाएंगे। आप सुनते भी नहीं सुनोगे, कुछ बोल रहे हैं तभी आपको कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके लिए मेरा होना पड़ेगा। लेकिन वो विष पीना आना चाहिए। वो विष पीने के लिए भी परमात्मा कहते हैं मुझसे आकर के ज्ञान लो, मेडिटेशन सीखो, मुझसे योग लगाओ, याद में बैठो, तब वो शक्तियां मिलेंगी। तो फिर परमात्मा कहते हैं ऐसे सच्चे सुहाग वाले ही भाग्यवान हैं। तो कितने भाग्यवान हैं आप? ज्वाइन करें इस ज्ञान को, परमात्मा के इस महान ज्ञान को, और साथ ही साथ याद में रहें, योग सीखें, जो कि प्राचीन योग है भारत का, जिससे कि योगा नहीं, योग, जिससे कि आप परमात्मा की याद में रह करके शक्तियां भरते हैं अपने अंदर। इसी के साथ ओम शांति।